Hi friends, welcome to Priya's DIY channel और मैं हूं प्रिया। आज मैं आपके साथ गले के कालेपन यानी कि डार्क नेक की जो प्रॉब्लम होती है उसके लिए बहुत ही इजी और इफ़ेक्टिव रेमेडी शेयर करूंगी, जिसकी हेल्प से आप ना कि सिर्फ अपने डार्क नेक बल्कि डार्क एल्बोस और डार्कनेस अराउंड द माउथ जैसी प्रॉब्लम्स को भी मिनटों में क्योर कर पाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें। तो फर्स्ट रेमेडी के लिए आप एक बाउल लेके इसमें दो चम्मच के करीब दही लें और इसमें ऐड करें एक टेबलस्पून लेमन जूस, एक टेबलस्पून राइस फ्लावर और एक विटामिन ई की कैप्सूल। सभी चीज़ों को मिलाकर एक पेस्ट बना लें और इसे अपने डार्क नेक पर अप्लाई करके 15 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दें और 15 मिनट बाद पानी से वॉश करके स्किन को मॉइस्चराइज कर लें। ज़रूरत के हिसाब से आप चाहें तो इसे हफ्ते में दो से तीन बार रिपीट भी कर सकते हैं। सेकेंड रेमेडी के लिए एक बाउल में एक टेबलस्पून लिकरिश पाउडर यानी कि मुलेठी पाउडर लें और इसमें ऐड करें हाफ टी स्पून टर्मरिक यानी कि हल्दी, एक टेबलस्पून शहद, दो से तीन टेबलस्पून रोज़ वाटर। बस अब सभी चीज़ों को आपस में मिला लें। इसे अपने डार्क नेक पर लगा के आपको 20 मिनट रहने देना है और फिर वॉश कर लेना है। इस मास्क से आप अपने लिप्स के आसपास वाली डार्कनेस को भी बहुत ही आसानी से रिमूव कर सकते हैं। साथ ही इसके 100% रिजल्ट के लिए आपको इसे हफ्ते में दो बार कम से कम यूज़ करना है। थर्ड रेमेडी के लिए एक बाउल में दो टेबलस्पून बेकिंग सोडा यानी कि खाने का सोडा लें। इसमें ऐड करें एक टेबलस्पून चंदन powder, half tablespoon lemon juice और दो चम्मच के करीब पानी। सभी चीज़ों को मिलाकर एक पेस्ट बना लें और इसे अपने डार्क नेक पर लगा के आपको 15 मिनट तक रखना है और फिर जेंटली स्क्रब करते हुए इसे वॉश कर लेना है। इसे अगर आप हफ्ते में दो से तीन बार रिपीट करेंगे तो आपके डार्क नेक की प्रॉब्लम हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो ये सभी रेमेडीज़ मुझे पर्सनली बहुत ही इफेक्टिव लगती है अपने डार्क नेक को लाइटन करने में। आप भी इनमें से कोई भी रेमेडी अपनी सुविधा के हिसाब से ट्राई करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन प्रेस करके कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।